नमस्कारे, आज के वेडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि तुलारासी वालों का आज का दिन यानि की 30 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या क्या होने वाला है तो जानने के लिए वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 30 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है एकादसी नक्षत्र है अनुराधा पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है गुरू बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बज के 41 मिनट एम में सुर्य अस्त हो रहा है साथ बज के 13 मिनट पी एम में रितू है वर्षा आज का दिन काल है 13 घंट 31 मिनट 31 सिकेंड का महिना है स्रावन आज के दिन सुभ समय शुरू होता है 11 बज के 55 मिनट पी एम से 12 बज के 54 मिनट पी एम तक आसुभ काल सुरू होता है 10 बज के 12 मिनट एम से 11 बज के 6 मिनट एम तक दुबारा है 3 बज के 36 मिनट पी एम से 4 बज के 30 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है 2 बज के 8 मिनट पी एम से 3 बज के 50 मिनट पी एम तक दिसा सूल है दक्छिन दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग भाग्य साली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुनें और फॉलो करें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से और एक आग्रता के शाथ आप सुनें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के धन संपती के बारे में मित्रों पैसों के द्रिष्टी कोन से आज का दिन आपके लिए सामाणने से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन अगर आप कहीं भी धन संपती का निवेस करना चाहते हैं तो निवेस के द्रिष्टी कोन से आज का दिन आपके लिए बेहतर नहीं है अगर पौसिबल हो संभब हो तो आज के दिन आप निवेस बिलकुल भी ना करें वैसे अगर आपके घर पड़िवार की बात करें तो पाड़िवारिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शम है अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आपके घर पड़िवार में शभी लोगों के साथ आपका शम्बंध बहुत ही जियादा मजबूत बेहतर और सांदार हो इसके बाद है आपका प्रेम शम्बंध है मित्रों आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो मुलाकात करने के बाद आपका प्रेम शम्बंध है बहुत ही जियादा बेहतर होगा आज के दिन अगर आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मिलते हो तो मिलने के बाद आपका प्रेम शंबंध बहुत ही जयादा रोमांचक होगा और इस वजह से आज के दिन आपके लभ में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा इसके बाद है आपका कामकाज तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत जयादा नीची है आज के दिन अपने कामकाज में अपने काड़े छित्र में आप लापडवाही बिलकुल भी न करें आज के दिन आप जिस काम को करने का प्रेयास करते हैं तो उ आपका कामकाज सामान नेतोर पे सही हो जाएगा इसके बाद है आपका बैबाहिक जीवन दोस्तों आज के दिन आपका जीवन साथ ही आपको खुश करने के लिए हर वो प्रयास करने वाला है जो प्रयास वो कर सकता है और इसी वजह से आज के दिन आपके दामपत्य जीवन मे कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगी लेकिन अगर आपके श्वास्त की और देखा जाए तो स्वास्त के दृष्टी कौन से भी आपका शमय सामान ने तोड़ पे सही रहेगा आज के दिन आप तनाब लेने से बचने का प्रयास करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं आज के दिन अगर आप तनाब से दूर रहते हैं तो फिर आपके श्वास्त में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा और आपका श्वास्त बहुत ही जयादा बेहतर और सांधर हो जाएगा इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बेहतर होगा तो टोटका बहुत ही जयादा सामाने और आसान है आज के दिन आप सुध सहद का सेबन करें क्या करना है आज के दिन आपको सुध सहद का सेबन करना है अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आज के दिन आप आपके लिए सुभ रंग है काला और नीला आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है दो यनी की टू तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और बेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें वाटसेप पे, फेस्बुक पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे हर जग सेयर कर दें ताकि बांकी लोग भी इस वीडियो को देखें और अपने समय को बेहतर और सांदार बना सकें धन्यवाद